स्वागत है एक और शानदार वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल CHO Academy. दोस्तों यूपीएनएचएम सत्रह हज़ार वैकेंसी staff nurse भर्ती को लेकर बहुत बड़ा अपडेट है। डीवी के लिए तैयार रहिए, कब और कहाँ होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्या प्रोसेस रहने वाली है, कास्ट सर्टिफिकेट है वो सबसे बड़ा इश्यू बना हुआ है कि कौन सी साइड का है और कब का बना होना चाहिए। OBC, general, EWS, SC, ST और पीडब्ल्यूडी किस कैटेगरी का कास्ट सर्टिफिकेट कंपलसरी है और को किस कैटेगरी का है वो कंपलसरी नहीं है। तमाम बातें इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाली है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होना है सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो कैंडिडेट चैनल पर नया है और वीडियो को लाइक कर दें, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कर लें ताकि सारी जानकारी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। जैसा आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं और मैंने जब से वीडियो डाला है कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर मैसेज है वो दनादन आ रहे हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो रेशियो है वो नब्बे अनुपात दस का रेशियो है वैकेंसी में, ओनली staff nurse vacancy के अंदर, जो जिसमें से नब्बे प्रतिशत फीमेल कैंडिडेट और दस प्रतिशत मेल कैंडिडेट को लिया जाएगा। पॉइंट नंबर यहाँ पे छः है कि दोस्तों in case of female candidate the valid caste certificate है issue from father side will be treated. तो फीमेल कैंडिडेट की वैकेंसी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है और क्योंकि नब्बे प्रतिशत फीमेल कैंडिडेट को इस वैकेंसी में लेना है तो यहाँ पर इन्होंने कंडीशन रखी है। और ये कंडीशन हमने पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी थी इसमें भी आप लोगों को बार बार बोला था, हर एक वीडियो में बोला था कि अभी भी अभी आपने नहीं बनाया कास्ट सर्टिफिकेट तो फादर साइड का बनवा लें, और जिन्होंने नहीं बनवाया वो उनको सिलेक्ट नहीं किया है। तो in case of female candidate जो आपका जो वैलिड कास्ट सर्टिफिकेट है वो फादर साइड का ही यहाँ पे माना जाएगा। ये बहुत बड़ी अपडेट है। बाकी जो कोविड सर्टिफिकेट है उसको लेकर मैंने आप ऑलरेडी आपको बता दिया है कि पाँच, दस और पंद्रह प्रतिशत मार्क्स आपको मिलना है, कौन से हॉस्पिटल में काम किया है, कहाँ काम किया है, उस हिसाब से आपको यहाँ पे आ, मिल जाएगा। उसके बाद जो सिलेक्शन प्रोसेस है यहाँ पर भी मैंने आपको बता दिया है कि जो कैंडिडेट, अब कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर बताऊंगा कि जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है और उन जिनका डीवी होना है वो कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जिन्होंने फिल करते टाइम जो डॉक्यूमेंट्स लगाया है वही कैंडिडेट यहाँ वही डॉक्यूमेंट्स मान्य होगा। अब अब आप लोगों को क्या करना होगा कि आप लोगों को एक एफिडेविट बनवाना होगा, सौ पचास रुपये का बनेगा। अपने फादर साइड का कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लें, अभी भी आपके पास टाइम है। जो भी फीमेल कैंडिडेट है शादीशुदा, जो शादीशुदा नहीं है उनकी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो शादीशुदा फीमेल कैंडिडेट हैं वो अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो फादर साइड का बनवा लें और एक एफिडेविट बनवा लें कि हमने ये नया बनवाया है, पुराने वाला ये था जो हमने फॉर्म भरने के टाइम जो लगाया था, और नया एफिडेविट के साथ आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आप लगा सकते हैं। ये बात भी मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि ये जो प्रोसेस है वो कहाँ लिखी हुई है। बाकी नो नेगेटिव मार्किंग थी, कट ऑफ क्या रहने वाली थी वो मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता दिया है।
तो और डीवी के लिए दोस्तों यहाँ पर वन थर्ड रेशियो के अनुपात में आप लोगों को बुलाया जाएगा। जो wait listed shall be generated in the ratio एक अनुपात तीन amongst the eligible candidate who have achieved the cut off marks the respective category. तो ये एक वैकेंसी के लिए तीन कैंडिडेट को यहाँ पर आपको डीवी के लिए बुलाया जाएगा। अब जो आप लोगों को मैं बताने वाला था मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है वो पॉइंट नंबर फाइव में है, जो इंस्ट्रक्शन डाली हुई है आप लोगों की। Candidate should enter father's name है, डेट ऑफ बर्थ है recorded in the matriculation certificate only. In case of the name change, अगर नेम चेंज करवाना है, कोई गलती हो गई किसी कैंडिडेट का, हर एक वैकेंसी के अंदर फॉर्म के अंदर किसी न किसी कैंडिडेट का गलती होता रहता है, तो उस कैंडिडेट के लिए है कि वो candidate their change name only in the online application. However other detail should match the matriculation certificate date of such change application for such change should be prior to the date of online registration. अब यहाँ पे क्या करना होगा, गेजेटेड नोटिफिकेशन और any other legal documents applicable for such case should be submitted at the time of document verification के टाइम आप है वो सबमिट कर सकते हैं। जैसा मैंने आप लोगों को कास्ट सर्टिफिकेट के लिए भी बताया है, आप लोगों को क्या करना होगा, अगर नहीं बनवाया हुआ है अपने फादर साइड्स का, हस्बैंड साइड का ही है, तो आप लोगों को एक एफिडेविट बनवाना होगा कोर्ट कचहरी से, और वो एफिडेविट के साथ डीवी के दौरान आप अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो सबमिट करवाइए। और अभी तक नहीं बनवाया है तो प्लीज़ जो फीमेल कैंडिडेट हैं वीडियो को देख रहे हैं वो खुद बनाएँ और वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने सारे दोस्तों को, फ्रेंड्स लोगों को, ताकि वो सारे कैंडिडेट जो अभी तक पता नहीं है प्लीज़ उनको सबको पता चल जाए कि जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो फादर साइड का बनवाना है। तो प्लीज़ अपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, जहाँ पर भी शेयर करना चाहें प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि सब लोगों को ये पता चल सके। अब यहाँ पर दोस्तों मैं कुछ कमेंट्स लूँगा आप लोगों के लिए। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सबसे पहले है Vanshika Gupta sir, 50 marks from general category in DHS post, any chance of selection. मैंने ऑलरेडी आप लोगों का कट ऑफ का एक वीडियो डाल दिया है, उसके अनुसार आप लोग देख सकते हैं किस किन का सिलेक्शन होना है किन का नहीं है, क्योंकि बार बार बताऊंगा तो फिर आप लोग ही बोलेंगे कि सर हम इरिटेट होते हैं बार बार कट ऑफ को लेकर। उसके बाद है विनीत शर्मा है, ई डब्ल्यू एस वालों को भी फादर साइड वाला सर्टिफिकेट बनवाना है क्या? ओनली जनरल कैटेगरी वालों को नहीं बनवाना होता है आई थिंक. उसके बाद जो जितने भी कैटेगरी हैं सभी कैटेगरी वालों को प्रायोरिटी है कि सभी कैंडिडेट जो फीमेल कैंडिडेट हैं प्लीज़ वो अपना फादर साइड का जो शादीशुदा कैंडिडेट हैं वो फादर साइड का कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूर बनाए टाइमली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट होने से पहले, ताकि आपको डीवी के दौरान कोई दिक्कत ना हो। सर एससी कास्ट वालों को भी बनवाना पड़ेगा पिता साइड का, बिल्कुल आप सब लोग बनवा सकते हैं, क्योंकि हमने ऑलरेडी जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स का डीवी हुआ था उसके दौरान बहुत बड़ा इसका बाउंडर मचा था, कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर बहुत बड़ी दिक्कत हुई थी, बहुत सारे कैंडिडेट को रिजेक्ट किया गया था। तो अभी भी आपके पास टाइम है, हम टाइम टू टाइम आप लोगों को अपडेट देते रहते हैं और तभी आप लोगों को बोलते हैं कि जो बेल आइकन है उसको ऑल नोटिफिकेशन पे कर लीजिएगा ताकि सारी जानकारी टाइमली आप लोगों को मिलती रहे। सर थर्ड वेटिंग लिस्ट नहीं आएगा क्या? बिल्कुल आएगा। ये जैसा ही ये I think community health officers का है, तो जैसे ही सेशन ख़त्म हो जाएगा, अभी उनका एग्ज़ाम से होना है प्रैक्टिकल वगैरह, तो जैसे ही सेशन ख़त्म हो जाएगा वेटिंग लिस्ट ज़रूर आएगी। रिज़ल्ट कब आएगा ये तो बताया ही नहीं, रिज़ल्ट जैसे ही कुछ अपडेट होगा आप लोगों को ज़रूर अजीत यादव बताया जाएगा। अ, सर मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, मेरा डीएचएस में इक्यावन है, सभी के इतना ही मार्क्स है, मैंने जितना बताया था आप लोगों के पचास से लेके सिक्सटी फाइव के बीच में है। तो ऑलरेडी कट ऑफ का वीडियो डाला हुआ है। सर जी फार्मासिस्ट वालों का भी बताएंगे, ज़रूर बताएंगे। सर आवेदन के समय पिता पक्ष का जाति प्रमाण प्रमाण पत्र नहीं लगाया था तो सर सिलेक्शन नहीं होगा क्या? एएनएम की छात्र है। बिल्कुल हो सकता है, आप एफिडेविट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान ज़रूर बनाकर लेके जाइएगा ताकि वो आप लोग बोल सके, नहीं तो अगर आप नहीं बनवा के लेके जाओगे तो सीधा सीधा बाहर कर देंगे। अगर एफिडेविट रहेगा तो आप अपनी साइड से सेफ़ हैं, क्योंकि आप बोल सकते हैं कि सर हमें कुछ ऐसा मालूम नहीं था, ऐसा कोई गाइडलाइन नहीं था, तो इसके चलते हम पुराने वाला ही था वो हमने फॉर्म फिल के टाइम लगा दिया है। तो अब हमारे पास एफिडेविट है और नया कास्ट सर्टिफिकेट है, तो प्लीज़ हमें सेलेक्ट करिए। ऐसा कुछ आप कर सकते हैं तो 99% यहाँ पे सिलेक्शन के चांस हैं। उसके बाद है दोस्तों कम्युनिटी प्रोसेस में हो जाएगा क्या? भाई चॉइस वाला पता करके बताइए कि कब होगा। बिल्कुल कोई भी अपडेट होगा तो बिल्कुल आप लोगों को बताई जाएगी, जैसा हम बताते आ रहे हैं और आप लोगों को पता है। सर मेरा बयालीस मार्क्स है चाइल्ड हेल्थ में ओबीसी न्यूचम staff nurse. तो ये बाकी कट ऑफ को लेकर सारे यहाँ पे कमेंट्स किए गए हैं जिनका ऑलरेडी मैंने आंसर रिप्लाई आप लोगों को पता है देता रहता हूँ टाइम टू टाइम। बाकी कट ऑफ का लेकर मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, तो ज़्यादा यहाँ पे टाइम नहीं लूँगा। कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर ही है और नॉर्मलाइजेशन उन कैंडिडेट का यहाँ पे मार्क्स है वो बढ़ेगा। जिन कैंडिडेट का जिन्होंने सबसे कम क्वेश्चन गलत किए हैं उन्हीं कैंडिडेट को नॉर्मलाइजेशन में सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। और डीवी के लिए जैसे ही कोई अपडेट होगा जल्दी होने वाला है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फाइनल लिस्ट है उसमें टाइम लग सकता है, लेकिन डीवी है वो जल्दी आपका हो जाएगा। आ, कोई भी अपडेट होगा जल्दी आप लोगों को बता दिया जाएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। बाकी एक बार फिर बोलना चाहूँगा कि कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूर फादर साइड का फीमेल कैंडिडेट ज़रूर बनवाएं सिलेक्शन लेने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करते हैं तो एक लाइक तो बनता है हर एक वीडियो में। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कर लें। धन्यवाद दोस्तों।